तो वीडियो के स्टार्टिंग में हमें जो याफे के कॉलेज को दिखाता है और उसी कॉलेज के अंदर हमें डिमोनिक चू को दिखाता है, वो बैठा रहता है और उसी के सामने हमें जो याफे एक बंदा और एक लड़की को देखते हैं, वो बैठी रहती है। तभी अचानक से हम जो याफे को देखते हैं, वो एक बंदे की तरफ इशारा करते हुए डिमोनिक चू को कह रहा होता है, your Holi highness, ये ब्रदर यांग चेन है, सॉन्ग या शॉर्ट सीट मास्टर का एक लौता सॉन और इसका भी cultivation godly power intermediate stage पे है और वो हमारे साउथर्न रीजन का टैलेंटेड पर्सन है। फिर हम उस बंदे को देखते हैं, वो डिमोनिक चू को ग्रीट करते हुए कह रहा होता है, मैं होली सन को ग्रीट करता हूँ। फिर उसके बाद या फिर साइड पर है उस लड़की की तरफ इशारा करते हुए डेमोनिक चू को कह रहा होता है, ये यूजियांग place oldest martial sister immortal by one है और अभी उसकी cultivation godly power intermediate stage पे है। और हाँ होली सन, मैं आपको पहले ही कह देना चाहता हूँ, उसे देखने के बाद आप कमजोर और सॉफ्ट मत समझना क्योंकि उसका बैटल पावर बहुत ही ज़्यादा हाई है। फिर उसके बाद हमें उस लड़की को दिखाती है, यानी इमोर्टल बाई वन को दिखाती है, वो डेमोनिक चू की तरह मूर्ति कह रही होती है, मैं होली सन को ग्रेट करती हूँ। पर तभी अचानक से हमें दिखा आता है कि डेमोनिक चू के सिस्टम से डिंग करते नोटिफिकेशन आता है। नोटिफिकेशन ये रहता है कि होस्ट आप इस सभी को कैसे जानते हैं, मुझे तो नहीं पता इस सभी के बारे में। डेमोनिक चू सिस्टम को रिप्लाई करते हुए कह रहा होता है, जब मैं मेरे पास्ट लाइफ पे डेमोनिक चू था तब मैं सोल सीड टेक्निक को लेकर कल्टीवेट कर रहा था, तब उस समय मैं मेरे सोल को वो सभी कल्टीवेटर के शरीर पे भेज दिया था जो अपनी कल्टीवेशन के डिवाइन ब्रिज स्टेज पे ब्रेक थ्रू नहीं किया था। फिर उसके बाद जब मेरा टारगेट कल्टीवेट करता और वो अपने कल्टीवेशन पे ब्रेक थ्रू करता, उसके साथ ही साथ सेम टाइम पे मेरा भी कल्टीवेशन इंक्रीज होता, वो भी ऑटोमेटिकली, और मेरा जो सोल सीड था वो मेरे टारगेट के शरीर पे धीरे धीरे ग्रो होने लगता और अंत पे समय बीतने के बाद मेरे टारगेट के शरीर के अंदर मेरा छोड़ा गया डिवाइन सोल मार्क स्ट्रॉन्ग होता रहेगा। फिर मेरा टारगेट कभी भी मेरे डिवाइन सोल मार्क से आजाद नहीं हो पाएगा, यहाँ तक कि उसे यह भी पता नहीं चलेगा कि उसके शरीर के अंदर मैंने डिवाइन सोल मार्क कास्ट किया है। और डेमोनिक चू की ये सब बातों को सुनने का तो सिस्टम को दिखा आता है, वो भी शौक हो गया होता है। शौक होते ही डेमोनिक चू को कह रहा होता है, ओ एम जी, एक पैदा हुआ विलन से जैसे उम्मीद था, अब मरने के बाद अपने सोल को दूसरे के शरीर के अंदर रिप्लेस करके फिर से जीना शुरू कर सके, इसलिए सब कुछ मरने से पहले पेपर करके रखा था। सच में होस्ट एक ट्रू विलन है। वैसे मैं सोच रहा हूँ अपने ओमेन के शरीर के अंदर डिवाइन सोल मार्क क्यों कास्ट किया था? अगर आप अपने सोल को ओमेन के बॉडी के अंदर रिप्लेस करके जीना शुरू कर दे, क्या आपको यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है? और सिस्टम के ये ओपिनियन को सुनने के बाद डेमोनिक चू मनी मन में कह रहा होता है, वही पे चुप हो जाओ, मेरा पर्सनल रीजन है, ठीक है। पर तभी अचानक से डेमोनिक चू के सामने हमें जा याफे को दिखाता है, वो सभी को शराब परोसते हुए कह रहा होता है, अरे तुम सभी बैठे बैठे क्या कर रहे हो, शराब पियो। फिर उसके बाद जायफे डेमोनिक चू के एक वाइन को कप देते हुए कह रहा होता है, your Holi highness, सबको जरूर हमारे पीच ब्लूजम वाइन को टेस्ट करना चाहिए। और जायफे की ये बातों को सुनने का तो मैं डेमोनिक चू को दिखाता है, वो एक शराब को घूट लेता है। फिर वो मनी मन में कह रहा होता है, हम्म ये शराब बहुत ही बढ़िया है, पर मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है ये तीनों मुझसे क्या बात करना चाहता है। पर तभी अचानक से जा याफे को दिखाता है, वो डेमोनिक चू के सामने आता है। फिर वो डेमोनिक चू को कह रहा होता है, your Holi highness, मुझे लगता है कि रॉयल फैमिली होली ग्राउंड को जो सत्तर हजार डिवाइन एसेंस स्टोन देता है वो बहुत ज्यादा कम है। और जायफे की ये बातों को सुनने का डेमोनिक चू कह रहा होता है, ओ तो ब्रदर जाओ के पास क्या कोई सॉल्यूशन है? ये बातों को सुनने के बाद जायफे कह रहा होता है, मुझे लगता है कि ताइसो होली ग्राउंड साउथर्न रीजन को गार्ड करता है और वो मिंग डेस्टिनी का गार्डियन है, तो रेस्पेक्ट के तौर पे होली ग्राउंड को हर साल एक लाख बीस हजार डिवाइन एसेंस स्टोन देना चाहिए। और ये बातों को सुनने के बाद डेमोनिक चू कह रहा होता है, ओ तो आप सभी विद्रोही करना चाहते हैं और मैं आप सभी को मदद कर सकूं इसलिए आप सभी मुझे ढूंढ रहे थे।
तभी डेमोनिक चू की ये बातों को सुनने के बाद मैं जाओ याफे को दिखाता है, वो स्माइल करते कह रहा होता है कि नहीं, हम इसे विद्रोही नहीं कह सकते, क्योंकि हम जो करने जा रहे हैं वो ग्रेट मिंग डेस्टिनी और होली ग्राउंड के ब्राइट फ्यूचर के लिए है। और जाओ याफे की ये एक्सप्लेनेशन को सुनने के बाद मैं डेमोनिक चू को दिखाता है, वो स्माइल करते कह रहा होता है वेल, ये बहुत ही बढ़िया प्लान है, अगर ये प्लान सक्सेसफुल हो जाता है तो आप जीतेंगे, मैं जीतूंगा, सभी जीतेगा। तभी सीन शिफ्ट हो जाता है, उस कॉलेज से दूर हमें क्यूमिंग को दिखाती है, वो डेमोनिची को फॉलो कर रही होती है और डेमोनिची के हर एक बातों को सुन रही होती है। फिर वो मनी मन में कह रही होती है, ये बुरे डिसाइपल, तुम वास्तव में खुले तौर पर और इतने मासूम तरीके से रिश्वत मांगी। अगर सेवंथ प्रिंसेस जूही इस बुरे डिसाइपल की हरकतों को और बातों को सुनती तो वो खून की उल्टियां कर देती। वैसे ये सब कुछ मैटर को लेकर मैं इंटरेस्टेड नहीं हूँ, पर फिर भी मैं देखना चाहती हूँ वो बुरे डिसाइपल आगे क्या करने जा रहा है। हम्म, इंटरेस्टेड नहीं है, इसलिए शुरू से ही वो छुपके से डेमोनिची को प्रोटेक्ट कर रही है। सीन शिफ्ट हो जाता है, हमें कुछ मिनट के बाद का सीन दिखाता है। वहीं पर हम डेमोनिची और बाकी सभी को देखते हैं, उस सभी का बातचीत खत्म हो गया होता है और डेमोनिची वहां से जाने के लिए निकल रहा होता है, पर अचानक से उसके सामने जायफे आ जाता है और डेमोनिची को ग्रीट करते हुए कह रहा होता है, your Holi highness, आपको चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है, जब भी हम सेंचुअन सिटी पे पहुंच जाएंगे तो मैं आपको बहुत ही बढ़िया गिफ्ट भेज दूंगा। फिर उसके बाद अचानक से हमें जायफे को दिखाता है, वो एक छोटा सा स्माइल करता है। फिर वो मनी मन में कह रहा होता है, अब हमारे साइड पे ताइसो होली ग्राउंड का होली सॉन है, तो हमारे सक्सेस का अचीवमेंट हमारे हाथ पे ही है। तभी जायफे इमोर्टल बायोन की तरह मुड़ते हुए कह रहा होता है, जब हम एक बार यूनियन सिटी के अंदर पहुंच जाएंगे तो ब्रदर यांग चेन और मैं हमारे आइडेंटिटी के कारण होली सॉन से क्लोजली बात नहीं कर सकते हैं, तो इसलिए हम चाहते हैं कि इमोर्टल बायोन होली सॉन को सर्व करे। और जायफे की बातों को सुनने के बाद में इमोर्टल बायोन को दिखाती है, वो स्माइल करते हुए कह रही होती है, यंग मास्टर जाओ बहुत ज़्यादा काइंड है, तो आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं इस काम को बहुत अच्छे तरीके से संभाल लूंगी। वैसे गाइस मुझे लग रहा है कि डेमोनिची को सर्व करना मतलब <clears throat> बिस्तर को गर्म करना। सीन शिफ्ट हो जाता है, हमें कुछ मिनट के बाद का सीन दिखाता है। वहीं पर हम सेवंथ प्रिंसेस के कॉलेज को देखते हैं और उसी कॉलेज के अंदर डेमोनिचू आ गया होता है। फिर वो अचानक से सेवंथ प्रिंसेस को कह रहा होता है, रूट को चेंज करो, मैं यूनिया जगह को देखना चाहता हूँ। ये बातों को सुनने के बाद सेवंथ प्रिंसेस कह रही होती है, अच्छा ठीक है होली सॉन्ग। वैसे your Holi highness, क्या मैं जान सकती कि वो जाया पे आपके साथ क्या डिस्कस किया है? डेमोनिचू कह रहा होता है मेन डेस्टिनी को कैसे चेंज किया जा सके, ये सब चीज़ों को लेकर बात कर रहा होता है। और डेमोनिचू की ये बातों को सुनने के बाद मैं सेवंथ प्रिंसेस को दिखाती है, वो बहुत ज़्यादा शौक हो जाती है। उसके बाद ही वो अपनी कांपती आवाज में डेमोनिचू को कह रही होती है, your Holi highness, क्या आप जाया को मदद करने जा रहे हैं? डेमोनिचू कह रहा होता है कि बिल्कुल भी नहीं, मैं उस सभी की मदद नहीं करना चाहता हूँ। किंग अभी तक जिंदा है पर फिर भी वो सभी थ्रोन को हासिल करना चाहता है। उस सभी की नज़र में मैं एक ह्यूमन टूल हूँ, उस सभी का प्लान सक्सेस हो जाने के बाद मुझे फेंक देगा, तो मैं कैसे उस सभी को मदद कर सकता हूँ? ये बातों को सुनने के बाद में सेवंथ प्रिंसेस और उसके मेड को दिखा आती है, वो डेमोनिची के सामने घुटने टेक दिया होता है। सेवंथ प्रिंसेस रोते हुए कह रही होती है, your Holi highness please हमारे मेन डेस्टिनी को बचाइए। और वही प्रिंसेस के साइड पर हमें मेड को दिखा आती है, वो भी डेमोनिची के सामने रोते हुए कह रही होती है, your Holi highness, जू बाई भी बहुत ही पावरफुल है और हमारे जू फैमिली उसके पावर को रेजिस्ट करने में सक्षम नहीं है, और अब तो वो विद्रोह करने के बारे में सोच रहे हैं, सिर्फ आप ही है जो हमें बचा सकते हैं।
उस समय की ऐसा बातों को सुनने के बाद डेमोनिक चू सेवन्थ प्रिंसेस को कह रहा होता है, जुई असल में मेरे पास एक तरीका है जिसके वजह से तुम इस सिचुएशन से बाहर निकल सकती हो, या तक कि इस तरीके के वजह से तुम्हारी जू फैमिली के अंदर हमेशा जो प्रॉब्लम है उसे भी रिमूव कर सकती हो। पर मेरे पास एक हैबिट है, मैं एक फेयर एक्सचेंज करता हूँ, मैं अगर किसी के लिए कुछ करता हूँ तो उससे भी मेरे लिए कुछ करने की ज़रूरत पड़ता है, तो इसलिए अगर मैं तुम्हें मदद करता हूँ तो तुम मुझे कैसे रिपे करने वाली हो। तभी अचानक से हमें दिखा आता है कि डेमोनिक के सिस्टम पे डिंग करते हुए नोटिफिकेशन आता है, what the hell, ये सिस्टम कितना बड़ा विलेन है, दोनों साइड पे ही डील कर रहा है। आपके इतने हाई लेवल के सेमलेस बिहेवियर के कारण आपको रिवॉर्ड के तौर पर 200 ब्रेक थ्रू पॉइंट मिलता है, कंग्रेचुलेशन होस्ट। तभी अचानक से हमें दूसरी तरफ सेवन्थ प्रिंसेस जुई को दिखाती है, वो डेमोनिक की ये बातों को सुनने के बाद ब्लास्टिंग करते हुए कह रही होती है, मैं, मैं खुद को आप पे सौंप दूंगी। तभी सीन शिफ्ट हो जाता है, हमें कर्ज के बाहर क्यूमिंग को दिखाती है, वो डेमोनिक को फॉलो कर रही है, पर अचानक से सेवन्थ प्रिंसेस के मुंह से ये बातों को सुनने के बाद वो बहुत ज़्यादा शॉक हो जाती है। और वही कर्ज के अंदर डेमोनिक के साइड पे रहे डेमोनिक के चिकन को दिखाता है, वो भी सेवन्थ प्रिंसेस के बातों को सुनने के बाद शॉक हो गया होता है। शॉक होते कह रहा होता है ओहो, पर अचानक से हमें डेमोनिक चू को दिखाता है, वो सेवन्थ प्रिंसेस के फोरहेड पे फ्लिक करता है, फ्लिक करते कह रहा होता है तुम ये क्या सोच रही हो। और डेमोनिक चू की बातों को सुनने के बाद सेवन्थ प्रिंसेस कह रही होती है आप ये नहीं चाहते हैं। ये बातों को सुनने के बाद डेमोनिक चू कह रहा होता है तुम्हारी माइंड कहाँ पे है, तुम इस तरह की बातें क्यों सोच रही हो। और वही डेमोनिक चू के साइड पर हमें एल्डर मो को दिखाती है, वो भी थोड़ी शौक में रहती है। गाइस मुझे सामने नहीं आ रहा था कि ये हरामी ऑथर एल्डर मो के रिएक्शन बातों को क्यों नहीं दिखाता है। मतलब ऑथर एल्डर मो को इतना ज्यादा इग्नोर करता है कि एल्डर मो डेमोनिक चू के साइड पर बैठी हुई है, फिर भी महसूस हो रहा है कि एल्डर मो एग्जिस्ट ही नहीं करती है। मुझे लगता है कि जब डेमोनिक चू के साथ रोमांस शुरू होगा और जब वो मर जाएगी तब थोड़ा दिखा सकता है। तो चलो छोड़ो, आगे सब कुछ पता चल जाएगा, हम कहानी पे आते हैं। तभी हम डेमोनिक चू को देखते हैं, वो मन मन में कह रहा होता है चाहे मैं कितना बड़ा हरामी हूँ, कितना बड़ा डिमन हूँ, पर फिर भी मैं मेरे खुद के वुमेन के जूनियर को टच कैसे कर सकता हूँ। और सबसे बड़ी बात तो यह है कि उसकी आंट मेरे लिए मर गई है। तभी सीन शिफ्ट हो जाता है, हमें कर्ज के बाहर क्यूमिंग को दिखाती है। वो सेवन्थ प्रिंसेस की ये हरकतों को बातों को सुनने के बाद वो मनी मन में कह रही होती है ये लड़की इतना ज़्यादा यंग है पर फिर भी वो नहीं जानती वो खुद को कैसे प्यार करे। वैसे तुम मेरी हालत को देखने के बाद कुछ सीख क्यों नहीं लेती, तुम उस बुरे डिसाइपल के झांसे में मत आना, नहीं तो बर्बाद हो जाओगी। गाइस मुझे तो लग रहा है कि क्यूमिंग जब भी सुनी है कि सेवन्थ प्रिंसेस अपने शरीर को डेमोनिक को देना चाहती है, उस समय से ही क्यूमिंग जेलस फील करने लगी है। सीन शिफ्ट हो जाता है, हमें कुछ मिनट के बाद का सीन दिखाता है। वहीं पर हम यूनिया पीक को देखते हैं और उसी जगह पे सेवन्थ प्रिंसेस का गाड़ी जाकर रुकती है। फिर उसके बाद ही उस गाड़ी के अंदर से डेमोनिक और बाकी सभी उतरने लगता है। तभी अचानक से हम सेवन्थ प्रिंसेस को देखते हैं, वो नाराज होती है, डेमोनिक को कह रही होती है your Holi highness अब हम इस जगह पे आ गए हैं, आप इस जगह को खुद ही देख लीजिए क्योंकि मुझे दूसरा काम आ गई है। डेमोनिक कह रहा था कि अच्छा ठीक है, पर उससे पहले तुम तुम्हारे रॉयल फादर और ब्रदर से बात कर लेना और प्राइस के बारे में उससे वैसे मैं बाद में बात कर लूंगा। फिर उसके बाद हमें सेवन्थ प्रिंसेस जुई को दिखाती है, वो उस जगह से जाने लगती है, पर वो अचानक से डेमोनिक चू की तरफ मुड़ती है और वो एक छोटा सा स्माइल करती है। फिर वो टेलीपैथी की वजह से डेमोनिक चू को कह रही होती है your Holi highness आप हमारे रॉयल फैमिली को मदद करने जा रहे हैं, इसके लिए आपको बहुत बहुत शुक्रिया।
ये बातों को सुनने के बाद हमें डिमोनिक चू को दिखाता है, वो भी टेलीपैथी वहां से कह रहा होता है, तुम्हें thank you कहने की कोई जरूरत नहीं है, मुझे जो करना चाहिए मैं वही कर रहा हूँ, that's all. Scene shift हो जाता है, हमें कुछ मिनट के बाद का सीन दिखाता है और वहीं पे हम एक सुनसान पहाड़ी की चोटी को देखते हैं और उसी जगह पे डिमोनिक चू आ गया होता है। वो आगे जा रहा होता है, उसके सामने एक बहुत ही बड़ा पत्थर रहता है और उस बड़े से पत्थर की तरफ देखते हुए वो खुद ही खुद से कह रहा होता है, इस ब्लू स्टोन पे अभी तक कोई भी खरोच नहीं आया है, तो इसका मतलब ये है कि इस पत्थर के ऊपर बहुत सारे लोग कल्टीवेट करता है। फिर उसके बाद अचानक से हम डिमोनिक चू को देखते हैं, वो उस पत्थर के ऊपर अपने ब्लड से डिवाइन सोल मार्क का पैटर्न ड्रॉ करता है और वो ड्राइंग कंप्लीट होते ही हमें देखा जाता है कि उस जगह पे एक फीमेल वॉइस की आवाज आती है। वो डिमोनिक चू को कह रही होती है, लिटिल मैन, तुम्हारे ये सिस्टर को पता थी कि तुम अभी तक नहीं मरे हो। और ये वॉइस को सुनने के बाद हमें डिमोनिक चू को दिखाता है, वो बहुत ज़्यादा शॉक हो जाता है। शॉक होते ही मनी मन में कह रहा होता है, ये वॉइस, ये तो सेवन प्रिंसेस का आंट जू बाई का है। उसके बाद ही हम देखते हैं कि उस पत्थर के अंदर से जू बाई का सोल बाहर आती है। फिर वो डिमोनिक चू को कह रही होती है, क्योंकि मैं जानती हूँ तुम उस तरह के इंसान हो जो बहुत ज़्यादा कानिंग और सबसे ज़्यादा मौत से डरते हो। और ये सब बातों को सुनने के बाद में डिमोनिक चू को दिखाता है, वो एक ही नज़र जू बाई की तरफ देखे जा रहा होता है और ये देखने के बाद जू बाई कह रही होती है, मुझसे ये मत पूछना मैं कहाँ गई हूँ, मैं सिर्फ ये जानती हूँ मैं अभी जिस जगह पे हूँ उस जगह का नाम होंग हुआ है और वो जगह बहुत दूर है। मुझे लगती है कि इस ज़िंदगी में मैं तुमसे फिर से कभी नहीं मिल पाऊंगी। फिर उसके बाद हमें जू वाई को दिखाती है, वो डिमोनिक चू के बहुत ज़्यादा करीब आ जाती है। डिमोनिक चू के गालों पे प्यार से हाथ रखते हुए कह रही होती है, अगर तुम्हें चांस मिलता है तो मेरी बदले में जू फैमिली को ख्याल रखूंगा। तभी अचानक से हम देखते हैं कि जू बाई का सोल गायब होने लगती है। वो वहां से जाती हुई डिमोनिक चू को कह रही होती है, मैं लास्ट में तुम्हें यही कहना चाहती हूँ, तुम एविल, तुम्हारी ये सिस्टर तुम्हें बहुत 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 ज़्यादा प्यार करती है। फिर उसके बाद ही कुछ ही सेकंड के अंदर हमें जू वायु को दिखाती है, वो जगह से गायब हो जाती है और वही दूसरी तरफ हमें डिमोनिक चू को दिखाता है, वो जू वायु को गायब होते हुए देख रहा होता है। फिर वो मनी मन में कह रहा होता है, होंग हुआंग, ये फिर से होंग हुआंग, ये असल में जगह क्या है, ये किस तरह का जगह है। फिर उसके बाद ही वो ऊपर देखते हुए मन मन में कह रहा होता है, ये कहा जाता है कि अगर कोई अपने कल्टीवेशन पे स्टोन रिलम पे ब्रेक थ्रू करता है तो होंगहुआ जगह पे तीन महीने के रहने के लिए परमिशन मिलता है। पर जू बाई ने ऐसा कैसे किया कि उसे वापस लौटने की आवश्यकता नहीं होगी। पर तभी अचानक हमें दिखा जाता है कि डेमोनिक के पीछे कोई आ जाता है और वो डेमोनिक को कह रहा होता है, क्या तुमने अभी अभी डिवाइन थॉट मार्क को रीड किया। डेमोनिक जब पीछे मुड़ता है उसके पीछे कोई और नहीं, उसका लविंग वाइफ क्यूमिंग रहती है। और क्यूमिंग को यहाँ पे देखने के बाद डेमोनिक कह रहा होता है, हम्म, और डेमोनिक की ये बातों को सुनने के बाद क्यूमिंग कह रही होती है, यहाँ तक कि मैं ये सेंस नहीं कर पाई, पर तुम्हें कैसे पता चला कि इस ब्लू स्टोन के ऊपर डिवाइन मार्क सील है। क्यूमिंग की ये बातों को सुनने के बाद में डेमोनिक को दिखाता है, वो एक जगह पे बैठ जाता है। फिर वो कह रहा होता है, उस पत्थर को टच करने के बाद ही मैं सेंस कर पाया हूँ, नहीं तो तुम्हें क्या लगती है कि मुझे कैसे पता चलता। डेमोनिक की ये बातों को सुनने के बाद क्यूमिंग कह रही होती है, अच्छा मैं समझ पा रही हूँ, वैसे तुम यूनिया पिक पे क्यों आए हो। डेमोनिक अपने साइड पे इशारा करते हुए क्यूमिंग को कह रहा होता है, पहले तुम मेरे साइड पे आके बैठो। और क्यूमिंग अपने हस्बैंड की ऑर्डर को सुनने के बाद वो अपने हस्बैंड के साइड पे बैठने लगती है। तभी अचानक से डेमोनिक कह रहा होता है, वैसे तुम इतना क्वेश्चन क्यों करती हो, क्या तुम चाहती हो कि मैं तुम्हें डांटूं। ये बातें को सुनने के बाद क्यूमिंग कह रही होती है, हम्म, तुम पूरे डिसाइपल। पर अचानक से हमें डिमोनिक चू को दिखा आता है, वो क्यूमिंग के हाथ को पकड़ने के बाद सीधा क्यूमिंग को अपने गोद पे बैठाते होता है। यार इस सीन को देखने के बाद मेरा एंटेना खड़ा हो गया है, मुझे फील हो रहा है कि क्यूमिंग मेरे गोद पे बैठी हुई है और मेरा एंटेना उसके सिर पे टच हो रहा है। तभी हम डेमोनिक चू को देखते हैं, वो क्यूमिंग को कह रहा होता है तुम मेरे मास्टर हो तो क्यों ना इतने ब्यूटीफुल वेदर और इतने ब्यूटीफुल सीनरी के साथ मुझे कुछ लेसन सिखा दो। और डेमोनिक चू की ये सब हरकतों को देखने के बाद, बातों को सुनने के बाद हमें क्यूमिंग को दिखाती है, वो बहुत ज़्यादा एम्बेरस हो जाती है, उसकी पूरी फेस रेड हो गई होती है, ब्लास्टिंग करते कह रही होती है तो, तो तुम बुरे डिसाइपल, तुम दिन दहाड़े क्या कर रहे हो। पर हमें डेमोनिक चू को दिखाता है, वो सब कुछ इग्नोर करते हुए क्यूमिंग के कमर को पकड़ लिया होता है। उसके बाद ही वो क्यूमिंग को अपने तरफ खींच लेता है और वही दूसरी तरफ हमें क्यूमिंग को दिखाती है, वो डेमोनिक चू के बहुत ज़्यादा करीब आ जाती है, डेमोनिक चू के आंखों की तरफ देखते हुए ब्लास्टिंग करते हुए कह रही होती है तो तुम बुरे डिसाइपल, तुम बहुत ज़्यादा सेमलेस हो। तभी हम डेमोनिक चू को देखते हैं, वो क्यूमिंग के होठों पे हाथ रख के क्यूमिंग के होठ को करीब से देखने लगता है। फिर वो कह रहा होता है तुम नॉटी गर्ल, आज रात मैं तुम्हारे साथ डील करने वाला हूँ, पर अभी के लिए तुम मुझे फॉलो करो। ये बातों को सुनने के बाद क्यूमिंग प्लासिंग करते कह रही होती है कि कहाँ जाना है। और गाइस यही पे आज का एपिसोड खत्म हो जाता है। वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताना। अगर ये सीरीज अच्छा लग रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो आज का एपिसोड पाने के लिए। और हाँ, हो सकता है कि आज का एपिसोड इतना भी इंटरेस्टिंग नहीं था, पर क्या है ना, आज के जो चैप्टर है उतना भी इंटरेस्टिंग रिलीज नहीं हुआ था, पर फिर भी मैंने अपने तरीके से इंटरेस्टिंग तरीके से एक्सप्लेन करने का कोशिश किया है। तो कमेंट करके बताओ कि कैसा लगा। और हाँ, वो लोग कमेंट करके ज़रूर बताना जो लोग इस सीरीज़ के चैप्टर को रीड किया है और अब ये एपिसोड को देख रहे हैं, मेरे वीडियो को देख रहे हैं, वो बता सकता है कि इस वीडियो पे क्या डिफरेंस है, ठीक है। तो अपना अपना ओपिनियन दो और ये भी बता सकते हो कि वीडियो पे क्या क्या चेंजेस करना चाहिए, क्या इंप्रूव करना चाहिए, ठीक है। तो अपना अपना सभी ओपिनियन दो। और हाँ, अभी तक हमारे इंस्टाग्राम को फॉलो नहीं किया यार, क्या कर रहे हो, बहुत जल्द, मतलब आज हमारे इंस्टाग्राम पे 600 फॉलोअर कंप्लीट हो गया यार, मतलब 1000 फॉलोअर कंप्लीट होने में हम बहुत ज़्यादा करीब है। तो जितने अभी तक फॉलो नहीं किया वो जल्दी से जाकर फॉलो कर लो, ठीक है। क्या कर रहे हो, जल्दी से जाकर फॉलो करो, वीडियो डिस्क्रिप्शन आपको लिंक मिल जाएगा, जाकर फॉलो कर लेना। और कुछ कहने के लिए तो है नहीं, तो चलो आज का एपिसोड यहीं पे खत्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग एपिसोड पे। तब तक के लिए सायोनारा, बाय बाय, टाटा।